हम शुरू करते हैं worksheet नंबर फिफ्टी वन। ये worksheet आपकी थर्ड टू फिफ्थ क्लास की है। इसके अलावा के जी टू सेकेंड और सिक्स टू एट्थ की भी मैंने बना दी है, आप लोग ले लेंगे। चलिए तो इसे शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोग इसे अच्छे से लिख लेंगे, worksheet नंबर डाल देंगे, डेट डाल लेंगे, अपना नाम, अपना क्लास और सेक्शन, इसके अलावा अपने टीचर का नाम आप लोग लिख लेंगे। चलिए देखते हैं इस worksheet में हमें करना क्या है। देखिए यहाँ क्या लिखा है, साप्ताहिक गतिविधि, यानी कि पूरे हफ्ते की गतिविधि जो है वो क्या है आज देखते हैं हम। बच्चों इस सप्ताह हम भी प्रतिदिन दो मिनट माइंडफुलनेस यानी कि ध्यान की प्रक्रिया, जो योग आसन होता है वो, ठीक है, करेंगे। ये कार्य आप सुबह सुबह करेंगे तो और भी अच्छा महसूस होगा, ठीक है। जैसे कि ये बच्चे बैठे ना कर रहे हैं, इसको ही कहते हैं माइंडफुलनेस, ठीक है। ये जो सुकून से बैठे हुए हैं योगासन, ठीक है। आज की गतिविधि, अब आज की गतिविधि क्या है, बेकार चीज़ों को उपयोग की बनाए, यानी कि जो बेकार चीज़ें हमारे घर की उनको उपयोगी बनाए, नए वस्तु बनाए, कुछ नया कर दिखाएं, ठीक है। चलिए अब यह लिखा है, हमारे घरों में ऐसी बहुत सारी वस्तुएं होती हैं जो अब किसी काम की नहीं, यानी बेकार हो गई हैं, लेकिन यदि उन वस्तुओं पर थोड़ा सा काम किया जाए तो वे हमारे लिए उपयोगी साबित हो सकती हैं। यानी हमारे घर में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मम्मी कहती हैं वेस्ट हो गई और उठा के फेंकने को बोल देती हैं, लेकिन अगर हम उसको थोड़ा सा साफ़ कर लें या उसमें थोड़ा सा कुछ जोड़ लें, कुछ कर लें, जिसके बाद हम उसे उपयोगी बना सकते हैं। उदाहरण के लिए पानी की पुरानी बोतल में हम छोटे-छोटे पौधे उगा सकते हैं, जैसा कि इन्होंने यहाँ आपको दिखाया है। चलिए अब आगे हम देखते हैं नया इन्होंने हमें काम क्या दिया। यहाँ लिखा है, देखिए, आइए करके देखें, कुछ दिखाएं आपको करके। क्या लिखते हैं, क्वेश्चन नंबर वन, अपने घर में से कोई दो ऐसी वस्तुएं ढूंढिए जो बेकार है, ठीक है। तो मैंने क्या ढूंढा, टब, बाल्टी, इसके अलावा मैंने कोल्ड ड्रिंक की खाली बोतलें भी लिख ली हैं, ठीक है। तो मेरे पास तीन चीज़ें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोचिए इन उपयोग इन वस्तुओं को किस प्रकार उपयोगी बनाया जा सकता है, यानी क्या इनमें कुछ बदलाव करके इनका प्रयोग किसी और काम में किया जा सकता है, ठीक है। तो मैंने दो आंसर लिखे हैं सिर्फ, आप इनमें से जो भी चीज़ आप लेंगे उसको आप कर लेंगे, ठीक है। तो मैंने लिखा कि हाँ किया जा सकता है, जैसे टब में अगर हम मिट्टी भर लें तो हम पौधे लगा सकते हैं, और बोतल को अगर हम साफ़ कर लें अच्छे से तो हम उसमें पानी रख सकते हैं फ्रिज में, ठीक है। तो ये दो पॉइंट्स मैंने लिखे हैं। अब थर्ड क्वेश्चन है आपका, ऐसा करने के लिए हमें क्या-क्या करना पड़ेगा? तो क्या-क्या करना पड़ेगा? देखिए अब आप जो भी काम करेंगे उसके हिसाब से आप लिख देंगे। जैसे मैंने अब मान ली बोतल में पानी भरा, तो मुझे सबसे पहले तो उन चीज़ों को साफ़ करना पड़ेगा ना। अब साफ़ करके पानी भरना है तो बोतल हो जाएगी, रख देंगे। या फिर अब टब है तो उसे पहले साफ़ करके उसमें मिट्टी भर के पेड़ लगाना पड़ेगा। तो जो भी काम हमें करना पड़ेगा आप वो काम लिख लेंगे, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। क्या आप ये काम खुद कर सकेंगे या इसके लिए आपको घर के किसी सदस्य की मदद लेनी पड़ेगी? तो भाई इतना आसान सा काम है, बर्तन धोना है, उसमें मिट्टी भरना है, तो मिट्टी भरने तक तो हम खुद कर सकते हैं, और पानी अगर बोतलों वाला है तो भी हम भर सकते हैं। लेकिन अगर हाँ पेड़ लगाने की ज़रूरत है तो फिर हमें अपने मम्मी पापा की या भाइयों की बड़े मदद लेनी पड़ेगी। तो फ़िलहाल मैंने लिख दिया हाँ ये काम हम खुद कर सकते हैं, यानी ये काम हम खुद कर सकते हैं, हमें किसी की मदद की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। आपका अगला क्वेश्चन लिखा है, बताइए कि आप कौन, आपने कौन कौन सी वस्तुएं ली और अब उनमें अब आप उनसे कौन कौन सी उपयोगी वस्तुएं बनाने जा रहे हैं, ठीक है। तो अब आप सिंपल सा लिख देंगे कि हमने टब और बाल्टी ली है, जो भी आपने लिया लिख लेंगे, और उसके बाद जो उससे बनाना चाह रहे हैं आप वो लिख लेंगे। जैसे मैंने लिख दिया टब और बोतल, मैंने टब और बोतल ली, टब में पेड़ लगाऊंगी, बोतल में पानी भर के रखूँगी, ठीक है। तो इस तरह से ये बन जाएगा। अब लिखा है छठा क्वेश्चन, अपने प्रयास को अपने शिक्षक के साथ ज़रूर साझा कीजिए। यानी अब जो आपने मेहनत करी, किस तरह से आपने एक बोतल को ख़राब फ्रिज में भर के रखा पानी, तो यहाँ पे आपने उसे साफ़ भी किया, पहले आपने उसे ढूंढा, फिर आपने उसे साफ़ किया है ना, फिर उसे थोड़ी देर सुखाने के बाद फिर आपने उसे पानी भर के फिर आपने रखा। तो ये जो आपको इसका काम करने में जो परेशानियाँ आई या जो आपको मज़ा आया वो आपको अपने टीचर के साथ बयान करना है, यानी उन्हें बताना है, ठीक है। तो आप चाहे लिख लें चाहे इस क्वेश्चन को छोड़ दें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नहीं है बस ये आपको ऐसे ही दिया गया है। ज़रा सोचिए, यदि सभी लोग इस प्रकार से वस्तुओं को उपयोगी बनाने का प्रयास करें तो इससे क्या लाभ होगा। तो देखिए इससे हमने दो लाभ लिखे। नंबर वन क्या लिखा है कि इसमें हमारे घर में जो है सजावट का सामान भी हो जाएगा और सारा बेकार सामान जो है वो भी इस्तेमाल में हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से मैंने लिख दिया, आपके दिमाग में कुछ और चल रहा हो तो आप लोग वो भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो हम लोग यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.